शर्यू नदी का जलस्तर खत्रे के निसान से उपर होने से माज़ा इलाके में गन्नावा धान की फसल डूबी आपको बता दें कि दुबोलिया विकासखंड के अंतरगत रामजान की मार के दज्चि बने बंधे के पास शर्यू नदी का बार का पानी पहुँच गया है बंधे तक बार का पानी पहुँचने के बाद माज़ा में धान वा गन्ने की फसल पूरी तरीके से जल मगन हो गई है वहीं माज़ा इलाके के लोगों ने बताया है कि नदी का जलस्तर बढ़ने से पूरे माज़ा इलाका में पानी भर गया है पानी भरने से पसुन के चारे वा तथा धान वा गन्ना की फसल भी दूब रही है तस्वीरों के माद्यम से आप देख पा रहे हैं कि जहां पर सरीव नदी का जलस्तर लगातार बढ़ा हुआ है और पानी का दबाव तेजी से बना हुआ है जिसके चलते माजा इलाके में धान वा गन्ना की फसल पूरी तरीके से चोपट हो जा रही है वह है किसान रामजनक नेदी जानकारी हमारे साथ मुझूद है रामजनक जी रामजनक जी बाढ़ का पानी भरा हुआ इससे क्या दिकते हो रही है बताइए पहले तो सुखा पड़ा था किसी तरह बचा लिए अपनी धन सीच करकर किसी तरह जी अब तो सारी बाढ़ से डूपके जा रहा पूरी फसल आपकी प्रसासन से क्या मांग है हमें सरकार से कोई मदद चाहिए मैं तुले